StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, 16वीं शताब्दी के भारत में एक ऐसे सम्राट हुए जिनकी ख्याति दूर दूर तक फैली हुई थी और जिनका करिश्मा देखते ही बनता था। ऐसा कहा जाता है कि अपनी राजधानी की सड़कों पर घूमने के लिए ये कई बार आम लोगों की वेशभूषा धारण किया करते थे। वहीं अपने राज दरबार में ये हमेशा कीमती रोब्स पहने पूरी शानो शौकत के साथ नजर आते थे। इस वीर योद्धा ने कभी कोई युद्ध नहीं हारा और इनके राज्य में प्रजा हर तरह से संपन्न और समृद्ध थी। आध्यात्मिक विचारों और दार्शनिक प्रवृत्तियों वाले लोगों के साथ भी इनका उठना बैठना हुआ करता था। इसमें कोई शक नहीं कि ये अपने समय के सबसे महान शासकों में से एक थे। अगर इन लाइंस को सुनने के बाद आपके दिमाग में जाने पहचाने मुगल बादशाह अकबर की छवि उभर कर आ रही है तो आपसे यहां गलती हुई है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं विजयनगर साम्राज्य के राजा Krishnadeva Raya की, जो बादशाह अकबर से दो जेनरेशंस पहले आते हैं। हाँ, एक मायने में Krishnadeva Raya बादशाह अकबर से आगे नजर आते हैं। अकबर जहां इलिटरेट थे, वहीं Krishnadeva Raya एक जीनियस पोएट थे। इनके शासनकाल में विजयनगर एम्पायर अपनी सर्वोत्तम ऊंचाई पर पहुंचा। आज हम दक्षिण भारत के बल्कि पूरे विश्व के सबसे महान शासकों में से एक कहे जाने वाले Krishnadeva Raya के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आइए शुरू करते हैं। Early life and ascension to the throne. Krishnadeva Raya का जन्म 1471 में कर्नाटका के हम्पी में हुआ था। इनके पिता तुलुवा नारसा नायका थे, जो कि विजयनगर की सलुवा डायनेस्टी के राजा नरसिम्हा देव राय के आर्मी कमांडर हुआ करते थे, और इनकी माता का नाम नगला देवी था। नरसिम्हा देव राय की मृत्यु के बाद तुलुवा नरसा नायका ने विजयनगर एम्पायर को बिखरने से बचाने के लिए तुलुवा डायनेस्टी की स्थापना की। Krishnadeva Raya इस डायनेस्टी के तीसरे शासक बने और 8 अगस्त 1509 को विजयनगर एम्पायर की राजगद्दी पर बैठे। इन्होंने 1529 तक विजयनगर साम्राज्य पर शासन किया। मुगल डायनेस्टी के फाउंडर बाबर ने जब नॉर्थ इंडिया पर आक्रमण किया था तो उन्होंने चित्तौड़ के राजा राणा सांगा के साथ-साथ Krishnadeva Raya को भी हिंदूज के महान शासकों में गिनती की। कर्नाटका रत्ना सिंहासना दे ईश्वरा यानी lord of the jewelled throne of Karnataka.
कन्नड़ राज्य राम रामना यानी lord of the Kannada empire, Andhra Bhoj यानी स्कॉलर ऑफ आंध्रा और गौ ब्राह्मणा प्रतिपालका यानी protector of Brahmins and cows जैसे टाइटल्स Krishnadeva Raya को दिए जाते हैं। आखिर Krishnadeva Raya में ऐसी क्या खास बात थी कि उन्हें इस तरह के टाइटल्स दिए गए जिस वजह से उन्हें इतिहास के महान शासकों की सूची में शामिल किया जाता है? आइए समझते हैं। Krishnadeva Raya, a great ruler. दोस्तों, Krishnadeva Raya का शासनकाल विजयनगर के इतिहास में मिलिट्री सक्सेस का समय था। अपने शासन के पहले दस साल Krishnadeva Raya ने एक तरह से युद्ध के मैदान में ही बिताए। इस दौरान इन्होंने कई लॉन्ग सीजेस, ब्लडी कॉन्क्वेस्ट्स और विक्ट्रीज को विटनेस किया। कई मौकों पर Krishnadeva Raya अचानक से अपने बैटल प्लान्स चेंज करने और हारती हुई जंग को जीत में बदलने के लिए जाने जाते थे। इन्होंने अपनी आर्मी को रीऑर्गेनाइज किया। टर्क्स का सामना करने के लिए कैवलरी का मजबूत होना जरूरी था। इसके लिए Krishnadeva Raya ने कबीली, मोरासा और तुलु जैसे कई साउथ इंडियन कम्युनिटीज से ट्रूपर्स को रिक्रूट किया। इनके सबसे बड़े दुश्मन बहमनी सुल्तान्स, ओडिशा के गजपतिज और पोर्चुगीज थे। बहमनी राज्य भले ही पांच छोटे किंगडम्स में डिवाइड हो चुका था, लेकिन विजयनगर के लिए अभी भी लगातार खतरा बना हुआ था। वहीं सलुवा नरसिम्हा देव राय के समय से ही ओडिशा के गजपतिज के साथ विजयनगर साम्राज्य का कांस्टेंट कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था और पोर्चुगीज राइजिंग मैरीटाइम पावर थे, जो कि ज्यादातर सी ट्रेड को कंट्रोल कर रहे थे। इनके अलावा उम्मतूर के फ्यूडल चीफ्स, कोंडावीडु के रेड्डीज और भुवनगिरी के वेलम्माज विजयनगर एम्पायर के खिलाफ विद्रोह करते हैं। Krishnadeva Raya इन सभी पर जीत हासिल करते हैं और ये वापस विजयनगर साम्राज्य की अधीनता स्वीकार कर लेते हैं। उम्मतूर के चीफ गंगा राजा को 1512 में इन्होंने हराया, जिसके बाद गंगा राजा ने कावेरी रिवर में डूबकर अपनी जान दे दी थी। इसके बाद इनकी टेरिटरी को श्रीरंगापटना प्रोविंस में मिला दिया गया था। ओडिशा के सूर्यवंशी गजपतिज एक बहुत बड़े एरिया पर रूल कर रहे थे, जिसमें संपूर्ण ओडिशा के साथ आंध्रा रीजन, तेलंगाना का ज्यादातर रीजन और आज के वेस्ट बंगाल, झारखंड और छत्तीसगढ़ का कुछ पार्ट भी आता था। उम्मटूर पर जीत हासिल करने के बाद Krishnadeva Raya तेलंगाना रीजन के लिए कैंपेन शुरू कर देते हैं, जो कि गजपति प्रताप रुद्रदेव के कंट्रोल में था। सबसे पहले विजयनगर आर्मी 1512 में उदयगिरी फोर्ट का घेराव डालती है। यह कैंपेन करीब एक साल तक चलता है और अंत में भूख के कारण गजपति आर्मी बिखर जाती है। इस जीत के बाद Krishnadeva Raya तिरुपति में अपनी वाइफ्स तिरुमाला देवी और चिन्नम्मा देवी के साथ प्रेयर्स ऑफर करते हैं।
इसके बाद गजपति आर्मी के साथ कोंडविडू राजू में आमना सामना होता है, जहां कुछ महीनों की सीज और इनिशियल डिफीट्स के बाद विजयनगर आर्मी पीछे हटने की तैयारी में थी। लेकिन तभी Krishnadeva Raya के प्राइम मिनिस्टर तिम्मारुसु को फोर्ट के अनगार्डेड ईस्टर्न गेट के एक सीक्रेट एंट्रेंस का पता चल जाता है और वो यहां से रात में अटैक लॉन्च कर देते हैं। इस फोर्ट पर इनका कब्जा हो जाता है और अपने समय के सबसे बड़े तलवारबाज प्रिंस वीरभद्र देव को भी ये अपनी कैद में ले लेते हैं। इसके बाद विजयनगर आर्मी का अगला निशाना बनता है कोंडापल्ली फोर्ट। इसे जीतने के बाद Krishnadeva Raya मेनलैंड कलिंगा उत्कल के इन्वेजन का प्लान बनाते हैं, लेकिन गजपति रूलर प्रताप रुद्रदेव को इनके प्लान की खबर लग चुकी थी और उन्होंने स्ट्रैटेजी बना ली, जिससे विजयनगर की सेना के साथ साथ वो राजा Krishnadeva Raya को भी मात दे सकते थे। इनका आमना सामना कलिंग नगर के किले में होने वाला था, लेकिन पीएम तिमारुसु ने एक तेलुगु डिजर्टर को रिश्वत देकर प्रताप रुद्र देवा के पूरे प्लान का पता लगा लिया। इसके बाद अपने प्लान को चेंज करते हुए प्रताप रुद्र देवा पर गजपति एम्पायर की कैपिटल कटक में ही आक्रमण किया गया और उन्हें विजयनगर के सामने सरेंडर करने पर मजबूर होना पड़ा। उन्होंने अपनी बेटी प्रिंसेस अन्नपूर्णा की शादी Krishnadeva Raya के साथ करा दी। पीस ट्रीटी के अनुसार कृष्णा रिवर को विजयनगर और ओडिशा राज्य के बीच की बाउंड्री माना गया। इसे Krishnadeva Raya की सबसे बड़ी मिलिट्री और डिप्लोमेटिक जीत कहा जा सकता है। प्रिंसेस अन्नपूर्णा से शादी के तुरंत बाद ही Krishnadeva Raya ने चोला मंडला एम्पायर के केतवर्मन शहर पर अटैक करने का डिसीजन लिया। लेकिन जब वो यहां पहुंचे तो हैरान हो गए, क्योंकि नदी अपने उफान पर थी, जिस वजह से वो शहर तक नहीं जा सकते थे। उन्होंने तुरंत ही अपने लोगों को बहुत से चैनल्स कट करने के लिए कहा, जिससे नदी को ड्रेन किया जा सके। और देखते ही देखते नदी का पानी पूरी तरह चैनलाइज कर दिया गया और उसका तला दिखने लगा। अब सेना के साथ नदी को आसानी से पार किया जा सकता था। केतवर्मन के पास एक लाख फुट सोल्जर्स और तीन हजार कैवलरी होने के बावजूद Krishnadeva Raya ने उन्हें कड़ी चुनौती दी और हरा दिया। यहां उन्होंने भारी मात्रा में मौजूद चोला मंडला एम्पायर के ट्रेजर पर कब्जा कर लिया और उसे अपनी आर्मी के कमांडर्स में बांट दिया। पोर्चुगीज ने 1510 में गोवा में पोर्चुगीज डोमिनियन ऑफ इंडिया को सेटअप कर लिया था। Krishnadeva Raya इनके साथ फ्रेंडली रिलेशंस एस्टैब्लिश करते हैं। पोर्चुगीज मर्चेंट से ये गन्स और अरेबियन हॉर्सेस लिया करते थे। इसके साथ ही इन्होंने विजयनगर सिटी में वाटर सप्लाई इंप्रूव करने के लिए भी पोर्चुगीज एक्सपर्टीज को यूटिलाइज किया।
पांच डेकनी सल्तनत्स यानी बहमनी एम्पायर के सक्सेसर स्टेट्स के साथ भी ये लगातार युद्ध करते रहे। इसी में से एक कैंपेन के दौरान इन्होंने गोलकोंडा को हराया और उसके कमांडर मदुरुल मुल्क को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इन्होंने 1520 में बीजापुर और उसके सुल्तान इस्माइल आदिल शाह को भी शिकस्त दी। रायचूर के अगेंस्ट इस कैंपेन में कहा जाता है कि seven lakh three thousand foot soldiers, thirty two thousand six hundred cavalry और 551 एलिफेंट्स का इस्तेमाल किया गया था। रायचूर दुआब एरिया को एनेक्स कर लिया गया और साउथ इंडिया के स्ट्रॉन्गेस्ट किंग के रूप में Krishnadeva Raya ने अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट किया। अपने आखिरी युद्ध में Krishnadeva Raya ने गुलबर्गा के फोर्ट पर आक्रमण किया। हालांकि राज्य को एनेक्स करने की जगह बहमनी के पुराने सुल्तान मोहम्मद शाह को राजा बना दिया गया। इस समय तक Krishnadeva Raya का साम्राज्य पूरे साउथ इंडिया में विस्तार कर चुका था। मिलिट्री सक्सेस के अलावा अगर डोमेस्टिक पॉलिसीज की बात करें तो Krishnadeva Raya अपने मंत्रियों पर स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखा करते थे। किसी भी तरह की मिसडीड होने पर इन्हें सिवियरली पनिश किया जाता था। इसके साथ ही मैरिज फी जैसे कुछ शोषणकारी टैक्सेस को भी इन्होंने खत्म कर दिया था। रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए Krishnadeva Raya ने कुछ एरिया से जंगल साफ कराए और वहां कल्टीवेशन शुरू कराए। इरिगेशन के लिए पानी की व्यवस्था करने के लिए लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स की शुरुआत भी इनके समय में हुई। बहुत से डैम्स और कैनाल्स का निर्माण इस दौरान किया गया। Krishnadeva Raya हर धर्म के प्रति टॉलरेंट थे और इस्लाम और क्रिश्चियनिटी को भी रिस्पेक्ट शो करते थे। पेस, नूनीज और बारबोसा जैसे फॉरेन ट्रैवलर्स जो विजयनगर विजिट करते हैं, उन्होंने Krishnadeva Raya के राज में एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी और प्रजा की प्रॉस्पेरिटी के बारे में काफी कुछ लिखा है। अपने राज्य के डिफेंस और जीती हुई टेरिटरीज के रीऑर्गेनाइजेशन में व्यस्त होने के बावजूद Krishnadeva Raya ने एक नए टाउन नागलपुर की स्थापना की। पोर्चुगीज ट्रैवलर पेस ने विजयनगर के साइज के बारे में लिखते हुए कहा है कि यह कम से कम रोम जितना बड़ा है। इसके साथ ही वो ये भी कहते हैं कि यह दुनिया की सबसे बेस्ट प्रोवाइडेड सिटी है, जिसकी पॉपुलेशन पांच लाख से कम तो नहीं हो सकती। पेस अपने मेमोआर्स में एडवांस्ड इरिगेशन टेक्नोलॉजी की भी बात करते हैं, जिससे विजयनगर एम्पायर रीजनेबल रेट्स पर क्रॉप्स की हाई यील्ड्स प्रोड्यूस कर रहा था। इसके अलावा प्रेशियस स्टोन्स की बिजी मार्केट का जिक्र भी हमें मिलता है। कहने का मतलब यह है कि Krishnadeva Raya के समय में विजयनगर शहर सुख और समृद्धि से परिपूर्ण नजर आता था, जिसके बारे में फॉरेन ट्रैवलर्स ने विस्तार से लिखा है। Krishnadeva Raya का मानना था कि राजा को हमेशा धर्म के अनुसार शासन करना चाहिए। अपनी प्रजा के वेलफेयर के लिए उनका कंसर्न इस बात से ही समझा जा सकता है कि वो अपने पूरे साम्राज्य का हर साल दौरा करते थे।
जिस दौरान वो खुद हर चीज को बारीकी से समझते थे और लोगों की शिकायतों को दूर किया करते थे। साथ ही इविल डूअर्स को पनिश भी किया जाता था। एक एफिशिएंट मिलिट्री कमांडर होने के साथ साथ एबल एडमिनिस्ट्रेटर के ये गुण ही Krishnadeva Raya को महान शासकों की श्रेणी में लेकर आते हैं। लेकिन Krishnadeva Raya की खूबियों पर यहीं विराम नहीं लगाया जा सकता। आइए बात करते हैं उनकी कुछ ऐसी एबिलिटीज की जिसके लिए उन्हें आज भी याद किया जाता है। Not just the patron of art and literature. दोस्तों, Krishnadeva Raya जाने जाते हैं अपने अष्ट दिग्गजस के लिए। जिस तरह अकबर के नवरत्नास इतिहास में पॉपुलर हैं, ठीक उसी तरह Krishnadeva Raya की कोर्ट की शोभा बढ़ाते थे उनके ये आठ पोएट्स। इसमें शामिल थे पिंगली सुरना, नंदी थिम्मना, धुरजाति, रामराजा भूषणुडु, मदय्यागिरी मल्लना, तेनाली रामकृष्ण, अय्याला राजू, रामभद्रुदु और सबसे इंपॉर्टेंट अल्लसानी पेडन्ना। अष्ट दिग्गजस यानी elephants of eight directions. Hindu cosmology के अनुसार मिथिकल एट एलिफेंट्स अपनी पीठ पर पूरे यूनिवर्स का भार उठाते हैं। इसलिए इन महान पोएट्स को Krishnadeva Raya द्वारा ये लॉफ्टी टाइटल दिया गया, क्योंकि ये भी किंग के फेम को मेमोरियलाइज करके विजयनगर साम्राज्य को सस्टेन करने का काम कर रहे थे। इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि पॉलिटिकल पावर और लिटरेरी प्रोडक्शन के बीच एक गहरा और अटूट नाता रहा है। किंग के रॉयल पोइट्स न सिर्फ शब्द बुनने का काम करते थे, बल्कि ये संपूर्ण साम्राज्य को शेप देने में भी मदद करते हैं। आर्ट और तेलुगु लिटरेचर के प्रति हाई रिस्पेक्ट और सपोर्ट के लिए Krishnadeva Raya के शासनकाल को तेलुगु लिटरेचर की गोल्डन एज माना जाता है। हालाँकि इसका यह मतलब नहीं है कि बाकी लैंग्वेजेस को उन्होंने पेट्रोनाइज नहीं किया। संस्कृत, कन्नड़ा और तमिल को भी उतना ही सपोर्ट और पेट्रोनेज हासिल था। उदाहरण के तौर पर तमिल पोएट हरिहरदास और संस्कृत पोएट लोला लक्ष्मीधरा भी रॉयल पैट्रोनेज एंजॉय करते थे। विजयनगर एम्पायर के लिटरेरी प्रोडक्शन का एपिसेंटर हुआ करता था एक ग्रेट हॉल, जिसे भुवन विजयम यानी वर्ल्ड कॉन्क्वेस्ट नाम दिया गया था। इसे पोएट्री रीडिंग्स और लिटरेरी विट के कॉन्टेस्ट्स होस्ट करने के लिए डिजाइन किया गया था। यहाँ स्कॉलर्स पाणिनि की ग्रामर, कन्नड़ा की एटोमिस्टिक फिलॉसफी और बद्रायन की मेटाफिजिक्स जैसे कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस किया करते थे। इन सब अफेयर्स के बीच Krishnadeva Raya सिर्फ एक स्पेक्टेटर नहीं थे, बल्कि अपनी प्रोडिजियस स्कॉलरशिप और लिटरेरी एक्यूमन की वजह से वो फिलोसॉफिकल डिबेट्स और लिटरेरी डिस्कशंस में एक्टिवली एंगेज होते थे। इतना ही नहीं, वो खुद एक ब्रिलियंट राइटर भी थे। तेलुगु एपिक अमुक्तमल्यादा के अलावा उन्होंने मदालसा चरिता, सत्यवाड़ू परिणय एंड रासमंजरी एंड जम्बावती कल्याण जैसे वर्क्स में अपनी लिटरेरी जीनियस का परिचय दिया है। कंक्लूजन।
दोस्तों, Krishnadeva Raya एक एबल स्टेट्समैन होने के साथ साथ एक क्राफ्टी जनरल भी थे। इनके समय की लेगेसीज में दशहरा जैसी सेरेमनीज और अनगिनत टेम्पल्स आते हैं, जिन्हें इन्होंने बिल्ट और रिस्टोर किया। Krishnadeva Raya के 2000 से ज्यादा एपिग्राफ्स और इंस्क्रिप्शंस हमें मिलते हैं। अपनी ब्रिलियंट अचीवमेंट्स और डेक्कन में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को मेंटेन करने की एक्सेप्शनल एबिलिटी की वजह से इनकी तुलना एशिया और यूरोप के ग्रेटेस्ट एम्परर्स के साथ की जाती है। 1524 में ये अपने बेटे तिरुमला राया को युवराज घोषित कर देते हैं, लेकिन क्राउन प्रिंस अपने पिता की लेगेसी को आगे ले जाने के लिए ज्यादा समय जीवित नहीं रहते। माना जाता है कि जहर देकर इनकी हत्या कर दी गई थी। इस हत्या का आरोप पीएम तिमारुसु के बेटे पर लगाया जाता है और Krishnadeva Raya तिमारुसु और उनके बेटे को अंधा करवा देते हैं। इसके बाद अपने हाफ ब्रदर अच्युत देव राय को वो अपना सक्सेसर डिक्लेयर करते हैं। गंभीर रूप से बीमार होने के कारण 1529 में Krishnadeva Raya की मृत्यु हो जाती है। हालांकि इस दुनिया को अलविदा कहने से पहले उन्होंने विजयनगर साम्राज्य और अपना नाम इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज अवश्य करा दिया था। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।